और आज जो हम लोग वचन देखेंगे, हम लोग कंटिन्यू करेंगे उस टॉपिक पे जो आज चल रहा है दुनिया में। और ये सब युद्ध वगैरह को देख के एक सवाल आ जाता है मन में, और कई लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या हम लोग उस समय में आ गए हैं जहाँ पे अब दुनिया का एंड, अंत होने वाला है क्या? क्या समय आ गया है जब प्रभु यीशु मसीह वापस आने वाले हैं? हम लोग क्या वहाँ तक पहुँच गए हैं क्या? और हम लोग आज देखेंगे कि जैसे प्रभु के वचन से हम लोग देखते हैं बार-बार कि परमेश्वर के जो टाइमलाइंस होता है, परमेश्वर का जो जो इवेंट्स प्लान करते हैं, क्योंकि हम लोग सही में हम लोग देख सकते हैं बाइबल में कि जो भी होता है दुनिया में परमेश्वर जानते हैं। कोई भी चीज नहीं है जिसको जिसके बारे में परमेश्वर को पता नहीं है। और जब हम लोग देखते हैं बाइबल के इवेंट्स के अनुसार उसका लिंकेज हम लोग हमेशा देखते हैं कि वो Israel के साथ होता है और या जुड़ा हुआ है। और हम लोग कह सकते हैं कि Israel परमेश्वर का कैलेंडर है दुनिया के लिए। परमेश्वर ने जो भी प्लान किया है, जिस तरीके से उन्होंने प्लान किया है, हर चीज को हम लोग देखते हैं वो Israel से हमेशा जुड़ा हुआ है। और आज भी हम लोग देखेंगे Israel का जो युद्ध है, मसीह का वापस आना, हम जिस समय में है और जो सवाल हम लोग सबके मन में है कि इस विषय के बारे में, उसके बारे में हम लोग आज थोड़ा बहुत देखने वाले हैं। तो पहले मैं स्टार्ट करूँगा आपको ये स्लाइड दिखा के, जहाँ पे लिखा है यहाँ पे Israel परमेश्वर का कैलेंडर। और ये एक हमारा हमारे लिए एक ये जड़ बन जाएगा। हम लोग जो स्टडी करने वाले हैं आज और जो वचन सुनने वाले हैं, वो आज इसका जड़ इसी तरीके से हम लोग देखेंगे कि Israel परमेश्वर का कैलेंडर। अब जब Israel वापस आया भूमि में 1948 में, और देखिए Israel नया देश नहीं है। अगर कोई आपसे कह रहा है कि Israel तो अभी पैदा हुआ 1948 में, हम लोग उनको कह सकते हैं कि हम बाइबल में देखते हैं कि परमेश्वर ने Israel को को क्रिएट किया साढ़े तीन हजार साल पहले, जब उन लोग सिनाई पर्वत पे परमेश्वर ने उनको अपना वचन, उनका अपना तोरा, अपना कानून उन्होंने दिया। उसके पहले परमेश्वर ने अब्राहम को चुना और जब परमेश्वर ने अब्राहम को चुना, परमेश्वर ने अब्राहम को कहा कि देखो अब्राहम, मैं तुम्हें अपने भूमि में लेके जाने वाला हूँ, एक भूमि में जिसके बारे में तुम जानते नहीं हो, लेकिन मैं तुमको लेके जाने वाला हूँ और मैं तुम्हारे द्वारा सारी दुनिया को मैं आशीष दूँगा। उत्पत्ति बारह में हम लोग देखते हैं, बारह दूसरा वचन तीसरा वचन, जो तुम्हें आशीष देगा मैं तुम्हें, मैं उनको आशीष दूँगा, जो तुम्हें श्राप देगा मैं उनको श्रापित करूँगा। ये परमेश्वर का वादा है। ये परमेश्वर ने अब्राहम को कहा और तुम्हारे द्वारा मैं सारी दुनिया को मैं आशीष दूँगा। यहाँ से हम लोग एक चीज देखते हैं कि परमेश्वर एक कनेक्शन जोड़ रहे हैं दुनिया का अब्राहम के साथ, और परमेश्वर कह रहे हैं कि देखो अब्राहम, तुम्हारे द्वारा मैं दुनिया को आशीष, आशीषित करूँगा, लेकिन दुनिया को भी मैं एक, एक बात कह रहा हूँ कि जो लोग तुम्हें आशीष देंगे उनको मैं आशीष दूँगा, जो तुम लोग तुम्हें श्राप देंगे उन्हें मैं श्रापित करूँगा। अब देखिए, अब्राहम का पहला जो बेटा जो हुआ वो एक्चुअली परमेश्वर की इच्छा के अनुसार नहीं हुआ, हगार के द्वारा। तो परमेश्वर ने ग्रेजुअली उनको हटा दिया। परमेश्वर ने नफरत नहीं किया उनके साथ, लेकिन परमेश्वर ने हटा दिया और परमेश्वर ने कहा कि देखो मेरा जो करार है, मेरा जो वाचा है, मेरा जो कवेनेंट है, वो मैं उस बेटे से करूँगा जो तुम्हारे सही बीवी से आ रही, से आ रहा है, सारा के द्वारा। और वो बेटे का नाम था इसहाक, आइजक। इसहाक या आइजक के दो बेटे हुए, जेकब एंड ईसौ, याकूब और ईसौ। और परमेश्वर ने क्या किया फिर? परमेश्वर ने एक्चुअली ईसौ को भी हटा दिया और याकूब को चुना। और फिर हम लोग देखते हैं कि याकूब के द्वारा, जेकब के द्वारा उनके बेटे बारह जो बेटे थे उनके, उन लोग Israel के बारह गोत्र बन गए। They became the twelve tribes of Israel, जो मिस्र देश में गए और चार सौ साल के बाद एक वो जो पूरा परिवार है वो बाहर आ गए at the time of the Passover, और उनका नाम था Israel. तो परमेश्वर ने जो अब्राहम को कहा, वो जो वादे जो थे वो इसहाक, याकूब और उनके वंश के द्वारा परमेश्वर ने दुनिया को दे दिया। और परमेश्वर ने कहा कि देखो तुम्हारे द्वारा दुनिया के लोग आशीष पाएँगे। God is dealing with the nations of the world through Israel. ये हम लोग देखते हैं बाइबल में।
अब हम लोग Israel जो जो परमेश्वर का कैलेंडर है उसके के अनुसार हम लोग ने ये फाउंडेशन लेके हम लोग बात कर रहे हैं। तो Israel के लोग 70 एडी में, मतलब यीशु मसीह के करीब 40 साल के बाद, यीशु मसीह के मरने, जी उठने और स्वर्ग में जाने के बाद करीब 40 साल के बाद यरूशलेम के मंदिर को तोड़ा गया और कई जूइश लोग, यहूदी लोग, कई, सारे नहीं, सारे नहीं, कई मैक्सिमम लोग वहाँ से निकले और अलग-अलग देशों में चले गए। और फिर बाइबल के प्रोफेसीज या वादे के अनुसार एक ना एक दिन उनको वापस आना था, जिसको कहते हैं आलिया, घर वापसी। और 1948 में फाइनली जूइश नेशन Israel वापस स्थापित हुआ। पुराना जो Israel का नेशन था, देश था, हमेशा उनका था, गलत लोगों के हाथों में आया, लेकिन 1948 में दोबारा यहूदियात में आ गया। अब उस समय से हम लोग देखते हैं कि बहुत इवेंजलिज्म भी बढ़ रहा था उस समय में और उस समय के बाद से हम लोग देखते हैं। और अगर आप एक्चुअली मेजर करोगे तो हम लोग देखते हैं 1948 के बाद जितना इवेंजलिज्म हुआ, जितना परमेश्वर का नाम फैल गया, जितने लोग प्रभु में आए, उसके बाद वो पहले 1900 साल क्रिश्चियनिटी का इतना नहीं फैला जिस तरीके से 1948 के बाद लोग प्रभु में आना चालू हो गए। ऑफ कोर्स काफी हुआ पहले 1900 साल में, लेकिन उससे कई ज्यादा, बहुत ज्यादा हुआ 1948 के बाद, जब Israel वापस आ गया भूमि में। Because this was the plan of God. ये परमेश्वर का प्लान था। अब देखिए, हम लोग आज देखने वाले हैं कि क्यों इतना इंपॉर्टेंट है कि हम लोग का मन और हम लोग का अंडरस्टैंडिंग, हम लोग का समझ क्यों रहे कि आज के समय में क्या हो रहा है और उसका जो लिंक हम करें परमेश्वर के वचन के साथ, क्योंकि जो भी हो रहा है दुनिया में हमें कनेक्ट करना जरूरी होता है कि दुनिया में क्या हो रहा है, बाइबल में क्या परमेश्वर ने प्रोफेसी दिया था और हम लोग किस समय में हैं और कितने नजदीक शायद हैं यीशु मसीह के वापस आने के बारे में हम लोग देखने वाले हैं। ओके, तो हम लोग देखते हैं कि ये टॉपिक और ये टीचिंग जो है ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रभु ने खुद काफी समय इस इन बातों पे उन्होंने बताया बिताया। हम लोग अगर देखेंगे यीशु मसीह के जो टीचिंग्स के बारे में, हम लोग देखते हैं कि क्यों उन्होंने करीब तीस परसेंट अपना समय लोगों को बता लोगों को सिखाने की कोशिश किया अंतिम दिनों के बारे में, उनके वापस आने के बारे में, परमेश्वर के राज्य के बारे में। और देखिए, परमेश्वर का राज्य अभी तक स्थापित हुआ नहीं है धरती पर। हमारे दिल में जरूर है परमेश्वर का राज्य, आत्मिक तौर से परमेश्वर का राज्य है इस दुनिया में, लेकिन जो जो शारीरिक राष्ट्र है, जो हम लोग मत्ती छह में हम लोग प्रार्थना करते हैं in the Lord's prayer, thy kingdom come, परमेश्वर तुम तेरा राज आए, वो राज अभी तक आया नहीं है। और वो आ, आएगा जब प्रभु यीशु मसीह वापस आएँगे इस दुनिया में और इस दुनिया के आ, को स्थापित करेंगे यरूशलेम में बैठ के दावीद के सिंहासन पर as the king of kings. और हम लोग देखते हैं कि बाइबल में डेढ़ सौ से ज्यादा चैप्टर्स है प्रभु यीशु मसीह के आने के बारे में या अंतिम दिनों के बारे में। डेढ़ सौ से ज्यादा चैप्टर्स बाइबल में अंतिम दिनों के बारे में है। यीशु मसीह का फर्स्ट कमिंग के बारे में, पहला आने के बारे में करीब 83 चैप्टर्स है, 83। लेकिन उनका सेकंड कमिंग या Last Days, अंतिम दिनों के बारे में डेढ़ सौ चैप्टर्स हैं, ऑलमोस्ट डबल। तो क्यों हमारा फोकस इत, उस पे इतना नहीं है? आज उसके बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे और पूछेंगे, हम अपने आप को पूछेंगे कि क्या हम तैयार हैं प्रभु यीशु मसीह के आने के बारे में। रेवलेशन, प्रकाशित वाक्य तीन, तीसरा अध्याय और तीसरे वचन में यीशु मसीह खुद कह रहे हैं यहाँ पे, और ये चर्च को कह रहे हैं, एक चर्च को ये यहाँ पे कह रहे हैं, यदि तू जगा नहीं तो अचानक चोर के समान मैं चला आऊँगा, मैं तुझे कब अचरज में डाल दूँ तुझे पता भी नहीं पाएगा। अगर तू नहीं जगेगा तब मैं तेरे ऊपर आऊँगा एक चोर के समान। यानी कि अगर हम लोग जगे हुए हैं, अगर हम लोग समय को देख रहे हैं, तब प्रभु चोर के जैसे हमारे लिए तो चोर के जैसे नहीं आएँगे, उनके जैसे उनके लिए आएँगे जो लोग जगे हुए नहीं हैं। आमीन।
सो, जैसे हम लोग उस के, के अंदर ये ये एंथुजियाज्म या एक उत्सुकता है कि प्रभु कब आएँगे, वही वही भावना यीशु मसीह के शिष्यों के अंदर भी था।
Amen.
और हम लोग ये देखते हैं मत्ती 24 में। तो मत्ती 24 को हम लोग देखेंगे स्क्रीन पे, आप खोल सकते हैं आपकी बाइबल को, जो भी है, आप जहाँ पे भी आप कंफर्टेबल है। तो यहाँ पे लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह जैतून पर्वत पे थे, और इसको हम लोग कहते हैं इंग्लिश में this is the Olivet Discourse. और उनके शिष्य उनके पास आए और पूछने लगे कि प्रभु हमसे क्या है कि ये बातें कब होगी और तेरे आ, तेरे आने की, मतलब when will you come back, ये क्या चिन्ह होगा जब आप वापस आने वाले हो, और जगत के अंत का क्या चिन्ह होगा। देखिए जैसे हम लोग आज सोच रहे हैं, उन लोग भी उस समय वैसे ही सोच रहे थे। तो प्रभु यीशु मसीह ने उनको जवाब दिया, उनको काफी साइंस दिया। और हम लोग देखते हैं मत्ती 24, लूक 21 और मार्कुस 13, ये लगभग सेम चैप्टर्स हैं एक्चुअली, सेम विषय के बारे में, सेम टॉपिक के बारे में उन लोग कह रहे हैं और एक अलग-अलग दृष्टि से कह रहे हैं, लेकिन सेम चीज कह रहे हैं, कोई कॉन्ट्रोडिक्शन नहीं है, लेकिन एडिशनल बातें हमें तीनों, तीनों चैप्टर्स को जोड़ के हमें मिल जाता है। तो प्रभु यीशु मसीह ने उनको जवाब दिया और प्रभु ने एक, दो तीन हम लोग बात आज देखेंगे उसके बारे में। तो हम लोग देखते पहले मत्ती 24 और 37 वचन में, Matthew चैप्टर 24 वर्स 37 जो आपकी स्क्रीन पे है, और प्रभु कहते हैं यहाँ पे कि देखो, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. प्रभु क्या कह रहे हैं? जैसे नूह के दिन थे वैसे ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा, जैसे नूह के दिन थे। ओके, तो यहाँ से हमें एक बड़ा क्लू मिलता है, एक, एक डायरेक्शन हमें मिलता है कि उनके आने के पहले कैसा वातावरण होगा दुनिया में। नूह का समय कैसा था? जिन्होंने पढ़ा उत्पत्ति की किताब, एंड I am sure हम लोग ने सब पढ़ा होगा, हमें पता है कि नूह के समय कैसा था। हम नूह के बाढ़ के बारे में हम लोग जानते हैं और हम लोग को पता है कि उस समय लोग बहुत बदमाश थे, बहुत पाप में जीते थे और क्या-क्या पाप थे हम लोग मतलब बात भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक वचन को हम लोग आज देखेंगे, और उसका कंपैरिजन हम लोग आज की दुनिया से हम लोग करने वाले हैं। तो आप खोलिए मेरे साथ उत्पत्ति छह और ग्यारह वचन। एंड मैं चाहता हूँ कि कोई पढ़ ले हमारे लिए हिंदी में। उत्पत्ति छह ग्यारह। प्लीज अगर जल्दी करेंगे, दूसरे के लिए मत रुकिए, तो हम लोग समय बचा सकते हैं। उत्पत्ति छह ग्यारह। और यहाँ पे लिखा है कि the earth also was corrupt before God and the earth was filled with violence. कोई पढ़ रहा है हिंदी में कि I have no help आज? Okay, no volunteers, no problem.
उस समय पृथ्वी परमेश्वर की दृष्टि में बिगड़ गई थी और उपद्रव से भर गई थी।
उस all right, thank you sister. तो यहाँ पे लिखा है कि पृथ्वी में क्या था? वायलेंस, उपद्रव। बाइबल इब्रानी में लिखा गया है, हिब्रू में, और जो शब्द लिखा गया वहाँ है वायलेंस के लिए वो है हमास। उस समय, नूह के समय दुनिया में क्या था? The earth was filled with Hamas. पृथ्वी हमास से भर गई थी। प्रभु कह रहे हैं मेरे आने का समय नूह के दिन के समान होगा। नूह के दिन के समान दुनिया भर में हमास था। हमास का मतलब हिब्रू में है वायलेंस, उपद्रव, डिस्ट्रक्शन, नाश करना, खून करना, ये होता है हमास हिब्रू में। अभी देखिए, हमास जो ऑर्गेनाइजेशन है उन लोग का अरबिक शब्द है, लेकिन हमें क्लू मिल रहा है बाइबल से कि हमें हम समय को कैसे पहचाने। यीशु मसीह कैसे कह रहे हैं कि मेरे आने का समय नूह के दिन के समान होगा। नूह के दिन में बाइबल कहता है उत्पत्ति छह ग्यारह में कि दुनिया में हमास था। आज के दिन हम लोग देखते हैं कि दुनिया में क्या है? हमास है। एक तरीके से वायलेंस, उपद्रव सब जगह है, और खास Israel को लेके दुनिया भर के लोग हमास के बारे में बात कर रहे हैं। हमास और Israel का युद्ध।
The same thing is there, उस वही चीज आज हो रहा है, वो एक तरीके से हम लोग देखते हैं। आगे यीशु मसीह लूका 21 और 20 वचन में कहते हैं कि देखो, जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखोगे तो जान लो कि समय आ गया है। The desolation is nigh, निकट, उसका उजड़ जाना निकट है। यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ। देखिए, अब तक यरूशलेम को घेरा नहीं गया है, लेकिन हम लोग ज्यादा दूर नहीं है शायद उस समय से। हमें पता नहीं है कि कल क्या होने वाला है। हो सकता है एक महीने में Israel ये पूरा हमास को खत्म कर देगा और ये पूरा युद्ध खत्म हो जाएगा, लेकिन ये बात यहाँ पे अंत नहीं होगा, क्योंकि कोई ना कोई तरीके से ये दोबारा होगा और हम लोग आगे देखेंगे उसके बारे में। तो हम लोग देखते हैं बाइबल में कि Israel के युद्ध, Israel के युद्ध के द्वारा हम परमेश्वर के आने, अ, प्रभु यीशु मसीह के आने का समय हम लोग पहचान सकते हैं। बाइबल में हमें बताया गया कि Israel अंजीर का झाड़ है, द फिग ट्री, और उसमें हम लोग ज्यादा जाएँगे नहीं इस समय, लेकिन हम लोग एक वचन को देख के और उसका कनेक्शन युद्ध के साथ हम लोग पहचान सकते हैं, और वो है एज़ीकियल का किताब जो 37 अध्याय है। और 37 अध्याय में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे सूखी हड्डियों का खाई के बारे में हम लोग देखते हैं, the valley of dry bones, जहाँ पे परमेश्वर एज़ीकियल को लेके जाता है एक, अ, बायोविजन, एक दर्शन के द्वारा, और परमेश्वर उसको दिखाते हैं एक पूरी, अ, खाई जहाँ पे सिर्फ सूखी हड्डियाँ हैं, एक कब्रिस्तान के, के जैसा। और परमेश्वर उनसे बात करना चालू करते हैं और कहते हैं कि पर, कि एज़ीकियल तू अभी, अम, यू प्रोफेसाई, तू भविष्यवाणी दे। और जब वो करता है उस तरीके से जैसे परमेश्वर ने कहा, तब उन, वो देखता है कि हर एक जो हड्डी है वो जुड़ जाता है और वो वापस आ जाता है, एक मनुष्य बन जाता है और उसके अंदर, अम, सांस आ जाती है और उन लोग जीने लगते हैं। और फिर परमेश्वर ने उनसे कहा, एज़ीकियल 37 और 10 और 11 वचन में यहाँ पे लिखा है कि उन लोग एक बहुत बड़ी सेना हो गई। देखिए 10 वचन में, एज़ीकियल 37:10 वचन में लिखा है कि ये जो हड्डियाँ हैं वो बड़ी सेना बन गए। और फिर ग्यारह वचन में हम लोग देखते हैं, फिर उसने मुझसे कहा, हे मनुष्य के संतान, मतलब परमेश्वर कह रहे हैं एजीकियल को, हे मनुष्य के संतान, हड्डियाँ Israel के सारे घराने की उपमा है। These bones are the whole house of Israel. So परमेश्वर कह रहे हैं कि देखो, जब Israel के लोग वापस आएँगे, जब जी उठेंगे, एक तरीके से 1948 में Israel जी उठ गया है 1900 साल के बाद, परमेश्वर कहते हैं कि उस समय उन लोग एक बड़ा सेना बन जाएँगे। और आज के दिन हमें पता है कि Israel के जो डिफेंस फोर्सेस है, पावरफुल डिफेंस फोर्सेस है, दुनिया के टॉप पाँच या five six, top four five six के अंदर माना जाता है कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस माना जाता है। हम लोग जब हमारे परमेश्वर के बारे में हम लोग बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि ये सेनाओं का यहोवा है, He is the Lord of hosts. तो हम लोग देखते हैं कि हमारे परमेश्वर सेनाओं का यहोवा है, मतलब he is a fighting God, लड़ाई करने वाले परमेश्वर है, लोगों से नहीं लेकिन शैतान की आत्मा से। That is our God. तो हम लोग जब Israel के युद्ध के बारे में हम लोग देख रहे हैं, हम लोग को इस तरीके से देखना नहीं है कि ये पॉलिटिकल चीज है। Israel का कोई भी चीज पॉलिटिकल चीज नहीं है, लेकिन Israel का कोई भी चीज आत्मिक चीज है, बाइबल का विषय है। हमारा यहोवा सेनाओं का यहोवा है। परमेश्वर ने कहा कि Israel जब वापस आएगा, एज़ेकिएल सैंतीस, तो बड़ा सेना उन लोग बन जाएँगे। आपको पता है कि जब से Israel वापस आया 1948 से लेके आज तक, उन्होंने आठ बड़े युद्ध फेस किया। उन्होंने पहले साल में ही 1948 में वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, 1956 में, 1967, 1973, आठ युद्ध। और आज जो चल रहा है युद्ध वो नौवां युद्ध है। बड़े बड़े युद्ध। छोटा सा देश जिनका संख्या मुंबई शहर से का आधा संख्या है। The population of Israel Mumbai का आधा है, आधा से भी कम है एक्चुअली। ये देश है। आठ बड़े युद्ध, और ये आज जो चल रहा है वो नौवां बड़ा युद्ध है। और छह छोटे छोटे युद्ध भी हुआ, तो मतलब टोटल कितने? पंद्रह युद्ध। <laughs> पचहत्तर साल में पंद्रह युद्ध, मतलब एवरेज में अगर आप देखेंगे तो हर पाँच साल एक युद्ध। कौन सा देश खड़ा हो पाएगा इस तरीके से? क्योंकि युद्ध में सारी चीजें खत्म हो जाते हैं, बच्चों स्कूल नहीं जा पाते हैं, एजुकेशन नहीं होता है, नेक्स्ट जनरेशन कैसा तैयार होगा, खाना पीना कैसा कहाँ से आएगा, क्योंकि सब कुछ डिस्ट्रॉय हो रहा है, आर्थिक स्थिति खत्म हो जाती है, टूरिज्म खत्म हो जाता है, अलग अलग चीज, सब सारी चीजें इंपैक्ट हो जाती हैं। Israel पचहत्तर साल में पंद्रह युद्ध उन्होंने लड़ा, नौ बड़े युद्ध और छह छोटे युद्ध, और फिर भी उन लोग खड़े हैं। छोटा सा देश खड़े हैं, ताकतवर हैं, दुनिया का अमंग द टॉप नेशंस माना जाता है। उनका साइंस और रिसर्च और डेवलपमेंट दु-, दुनिया का नंबर वन माना जाता है। Startup nation of the world कहला, कहा जाता है। मतलब जो सबसे ज्यादा जो कंपनीज खड़े हो जाते हैं, नए कंपनीज खड़े हो जाते हैं, नए बिजनेसेस खड़े हो जाते हैं, वो है Israel. एग्रीकल्चर में नंबर वन, जितना उन लोग, अ, फल और सब्जियाँ ग्रो करते हैं उसका चार गुना उन लोग एक्सपोर्ट करते हैं। कौन सा कंट्री, कौन सा देश कर पाता है, और वो भी रेगिस्तान में रह के। नोबेल प्राइजेस में नंबर वन, चौबीस परसेंट लोग इस, Israel के लोग, यहूदी लोग ने जीता नोबेल के प्राइजेस। मैं कितना बताऊँ उनके बारे में, लेकिन जितने, जितना हम लोग बोले, हम लोग Israel के परमेश्वर को हम लोग गौरव दे रहे हैं, क्योंकि ये उनका हाथ है उनके ऊपर। लेकिन हर बार हम लोग देखते हैं जब युद्ध होता है, हम लोग देखते हैं Israel क्यों जीत रहा है, छोटा सा देश क्यों जीत रहा है, क्योंकि परमेश्वर उनके साथ है। आप बोल सकते हैं हमारे साथ आमेन। 1967 में जब Israel ने वापस यरूशलेम को लिया, छह दिन की युद्ध में, it's called the six day war, बड़ा चीज था हमारे लिए, आपके लिए और मेरे लिए, क्योंकि हम लोग देखिए कनेक्ट कर रहे हैं प्रभु के वापस आने के साथ। स्तोत्र 102 और 16 वचन में लिखा है, जब परमेश्वर सिय्योन को स्थापित करेगा वो अपनी महिमा में प्रकट होगा।
When the Lord shall build up Zion, he shall appear in his glory. और फिर अठारह वचन में लिखा है कि ये लिखा गया है आगे आने वाली पीढ़ियों पीढ़ियों के लिए। This shall be written for the generation to come. मतलब जब इसको लिखा गया था उनके लिए नहीं था, ये भविष्यवाणी था कि जब परमेश्वर Israel, मतलब जब परमेश्वर सिय्योन मतलब यरूशलेम को स्थापित करेगा, तब वो महिमा में प्रकट होंगे। देखिए, पर Israel के हर युद्ध से हम लोग देखते परमेश्वर का हाथ उनके ऊपर, और, और एक महायुद्ध आने वाला है। देखिए, हम लोग पूछ रहे हैं कि क्या आज का जो युद्ध है वो क्या आखिरी युद्ध है? क्या इसी में शायद यीशु मसीह वापस आएँगे? यही सबसे बड़ा तीसरा महायुद्ध होने वाला है क्या? हो सकता है। और अगर हुआ तो क्या हम लोग तैयार हैं क्या? नूह के दिन के समय जैसे था वैसे आज है। दुनिया में वायलेंस है। अगर ऐसा हुआ तो हम लोग तैयार है क्या? हमारा ध्यान ये सब चीजों पे है कि हम लोग सिर्फ रोज का नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं। परमेश्वर मुझे आप आशीष दीजिए, परमेश्वर मुझे आप बढ़ाइए, परमेश्वर मुझे ये दीजिए वो दीजिए, यही हमारा जिंदगी हो गया है क्या? कि हम लोग तैयारी में हैं यीशु मसीह के वापस आने के बारे में? बाइबल में हम लोग देखते हैं कि एक फाइनल बड़ा युद्ध होने वाला है और वो Israel को लेके होने वाला है। आप खोलिए मेरे साथ, आपके स्क्रीन पे है योएल दूसरा अध्याय और अठारह वचन हम लोग देखने वाले हैं। Joel chapter two and verse eighteen. और यहाँ पे परमेश्वर कह रहे हैं कि एक समय आएगा, I will gather all the nations, मैं सारी जातियों को मैं एकत्र करूँगा, उन सभी जातियों को मैं यहोशाफत की तराई में इकट्ठा करूँगा। यहोशाफत का तराई मतलब Israel का में एक जगह है यरूशलेम के पास। ओके, परमेश्वर कह रहे हैं मैं यहोशाफत की तराई में सारे देशों को मैं लेके आऊँगा और वही मैं उनका न्याय करूँगा। कहां पे? Israel में। उन जातियों ने मेरे इजरायली लोगों को तितर बितर कर दिया, दूसरी जातियों के बीच रहने के लिए उन्होंने उन्हें विश्व किया था। They scattered my people among the nations. मेरे लोगों को तितर बितर कर दिया। मेरे लोग मतलब Israel के लोग, यहूदी लोग।
इसलिए मैं उन जातियों को दंड दूँगा। क्यों? परमेश्वर क्या कह रहे हैं? मैं क्यों दंड दूँगा? क्योंकि उन्होंने मेरे लोगों को तितर बितर कर दिया। याद रखिए, परमेश्वर ने अब्राहम को क्या कहा था? जो तुम्हें आशीष देगा वो मैं उनको आशीष दूँगा, जो तुम्हें श्राप देगा मैं उनको श्राप दूँगा। और परमेश्वर वही बात योएल की किताब में कह रहे हैं जो अंतिम दिनों की बात है। और परमेश्वर कह रहे हैं मैं सारे जातियों को लेके आऊँगा जिन्होंने मेरे लोगों को तितर बितर कर दिया सारे देशों में, और उनका न्याय मैं करूँगा वहाँ पे। और आगे क्या आप कहते हैं परमेश्वर? परमेश्वर कह रहे हैं कि उन लोगों ने क्या किया? They have also divided up my land. उन जातियों ने मेरी धरती का बंटवारा कर दिया। हम्म, अब कनेक्ट करिए आज क्या हो रहा है। लोग क्या कह रहे हैं? लोग कह रहे हैं कि देखो कुछ जमीन पैलेस्टीनियंस को दे दो, कुछ जमीन आप यहूदी लोग को दे दो, सब अच्छा हो जाएगा, एवरीथिंग will be good. परमेश्वर क्या कह रहे हैं? परमेश्वर कह रहे हैं कि ठीक है, ये दुनिया का सोच है ना, ओके, लेकिन एक ना एक दिन आएगा कि मैं दुनिया के ऊपर मैं न्याय करूँगा, क्योंकि उन्होंने मेरे लोगों को तितर बितर कर दिया और उन्होंने मेरे जमीन का बंटवारा कर दिया। परमेश्वर का जमीन का बंटवारा कोई नहीं कर सकता। यदि किसी ने किया, परमेश्वर उनको के ऊपर न्याय करेंगे, क्योंकि ये जमीन परमेश्वर ने अब्राहम और उनके वंश को दिया जो इसहाक और याकूब के द्वारा आया, the children of Israel. सो हम लोग देखते हैं कि हम लोग नजदीक है उस समय में, क्योंकि सारा जो टेंशन हो रहा है आजकल दुनिया में वो इसी चीज के पीछे हो रहा है, यरूशलेम के पीछे, Israel के जमीन के पीछे। दुनिया में हमास वायलेंस भरा हुआ है, युद्ध हो रहा है वहाँ पे वही भूमि के पीछे। और परमेश्वर कह रहे हैं कि देखो एक ना एक दिन मैं सारी जातियों को लेके आऊँगा वहाँ पे ही, वही भूमि में, और उनका न्याय मैं करूँगा। देखिए हम लोग कितने नजदीक हैं, we are so close to that happening. आजकल संयुक्त राष्ट्र में द यूनाइटेड नेशंस बार बार Israel को लेके रेजोल्यूशंस, उन लोग डिसीजंस पास कर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र मतलब सारे देशों को वो रिप्रेजेंट करते हैं, और उन लोग Israel के ऊपर उन लोग बार बार Israel को लेके ये कहना, वो कहना, गलत चीजें कहना उनके बारे में, लेकिन है वो, वो सिचुएशन है आज। और परमेश्वर कहना एक ना एक दिन I will bring them all, मैं उन सारे देशों को लेके आऊँगा।
यहोशाफात के तराई पे, और वहाँ पे मैं उनका न्याय करूँगा। I will जज them says the Lord. और एक युद्ध के बारे में हम लोग देखते हैं, और वो है एजीकियल 38 में। दोबारा यहाँ पे लिखा है अंतिम दिनों के बारे में। तो हम लोग देखते हैं अंतिम दिनों का जो युद्ध है, यहाँ पे भी हम लोग देख रहे हैं। योएल में हम लोग ने देखा, प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि यरूशलेम को लेके ये होने वाला है। अब एजीकियल में हम लोग देखते हैं 38 में, और यहाँ पे लिखा है कि और अंत के वर्षों में क्या होने वाला है, तुम उस देश में आएगा। मतलब यहाँ पे हम लोग एक्चुअली देखते हैं कि शुरुआत के जो वचन है, परमेश्वर कोई कुछ देशों का नाम लेके वो बात कर रहे हैं और कहते हैं कि Israel के जो पूरब में है, द नॉर्थ ऑफ Israel, जो देशों हैं, उनका नाम आप देख सकते हैं बाद में, मैप खोल के आप देख सकते हैं। और परमेश्वर उनसे यहाँ पे बात कर रहे हैं और परमेश्वर कह रहे हैं कि अंत के वर्ष में तू उस देश में आएगा जो तलवार के वश से छुटे हुए होगा और जिसके निवासी बहुत सी जातियों में से इकट्ठा होंगे। देखिए किसके बारे में लिखा है, Israel, क्योंकि Israel में सवा सौ देशों से ज्यादा यहूदी लोग आज वहाँ पे रहते हैं। Jews from more than 125 nations of the world live in Israel today, जिन्होंने आलिया किया 1948 के बाद मेजर आलिया हुआ। और परमेश्वर एजीकियल के द्वारा कह रहे हैं कि उन देश के लोग जो जिसके निव-, जिसके निवासी बहुत सी जातियों में से इकट्ठा होंगे, तुम वहाँ पे आओगे, अर्थ तू Israel के पहाड़ों पर आएगा जो निरंतर उजड़ रहे हैं, परंतु वे देश देश के लोग के वश से छुड़ाए जाकर सब के सब निडर रहेंगे। तो परमेश्वर एक भविष्यवाणी दे रहे हैं कि देखिए एक युद्ध आने वाला है जो पूरब के लोग लेके आएँगे Israel के ऊपर। पूरब के लोग, Israel के नॉर्थ में कौन है? लेबनान। आज के दिन जब हम लोग ने शबात का मीटिंग स्टार्ट किया, लेबनान के लीडर ने एक स्पीच दिया। नॉट लेबनान के लीडर, सॉरी, हिजबुल्लाह के लीडर। हिजबुल्लाह जो लेबनान के अंदर उन लोग एक संगठन है, हमास के जैसा है, लेकिन हमास से उन लोग एट कम से कम दस बार गुना, दस गुना ज्यादा ताकतवर लोग हैं, लेकिन उनके मकसद सेम है हमास के जैसा कि Israel को हमें नष्ट करना है।
परमेश्वर कह रहे हैं कि पूरब के लोग, सॉरी उत्तर, नॉर्थ, राइट, उत्तर, correct,
Yes, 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 correct.
all right, forgive my geography. उत्तर के लोग, from the north, Hezbollah, already Hezbollah इस युद्ध में छोटी तरीके से उन लोग ऑलरेडी स्टार्ट हो गए हैं लास्ट दो हफ्ते से। हो सकता है उन लोग और भी रैंप अप करें और भी बढ़ाएँ उसको। नॉर्थ के लोग और कौन है? टर्की। टर्की ने ऑलरेडी धमकी दिया Israel को कि हम लोग इन्वॉल्व हो जाएँगे। उनके साथ कौन जुड़ेगा? ईरान। और उनका जो अलायंस है, जो भी देश ईरान के साथ जुड़ा हुआ है, यमन भी ज्वाइन कर रहा है उसमें, यमन के हाउतीज,
होतीस।
हाउतीज जो बैक्ड है, आ, उनको बैकिंग है ईरान का। तो हम लोग देख क्या रहे हैं कि Israel के चारों तरफ बहुत प्रेशर आ रहा है युद्ध का, जो हम लोग देख रहे हैं बाइबल में, what the scripture tells us will be happening, वही चीज आज हो रहा है। और परमेश्वर ने कहा था योएल में, दोबारा हम लोग उसी को देखेंगे कि एक समय आएगा, परमेश्वर कह रहे हैं मैं सारी जातियों के लोग को इकट्ठा करूँगा और उनको कहाँ पे लेके आऊँगा, यहोशाफत की तराई में मैं इकट्ठा करके लेके आऊँगा और उनका न्याय करूँगा। देखिए उन लोग आएँगे, जरूर आएँगे, ताकतवर है, उन लोग ने बहुत प्लानिंग किया है, आएँगे, जरूर आएँगे। और परमेश्वर अलाउ, अलाउ करेंगे उनको आना। लेकिन आने के बाद क्या परमेश्वर करने वाले उनके साथ? परमेश्वर कह रहे हैं मैं उनका न्याय करूँगा, क्योंकि उन्होंने मेरे लोग को तितर बित्तर कर दिया और मेरे धरती का बंटवारा कर दिया। तो देखिए हमें पहचानना है कि क्या हो रहा है आजकल, क्या क्या होने वाला है, और प्रभु यीशु मसीह के आने के साथ किस तरीके से कनेक्ट होना है। Because Israel is God's calendar. आपने सुना होगा टीचिंग इस विषय पे, आलिया के बारे में, कि यहूदी लोग वापस आना अपने देश में। सत्तर से ज्यादा बाइबल के वचन है इस टॉपिक पे भविष्यवाणी के तौर से। एजीकियल, यर्मिया, Isaiah, Amos, Micah, I can go on and on.
और प्रभु यीशु मसीह भी बात करते हैं उसके बारे में। You shall not see me till you say blessed is he who comes in the name of the Lord. प्रकाशित वाक्य में भी हम लोग देखते हैं, the Lamb is standing on Mount Sion. जो मेमना है वो सिय्योन पर्वत पे खड़ा है। सिय्योन पर्वत Israel. आलिया के बारे में हम लोग बार-बार देखते हैं और आज के दिन आलिया हो रहा है। देखिए, सबसे, सबसे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको कहूं, जहां पे, अ, लड़ाई झगड़ा हो रहा है ना, वहां से लोग भागना चालू करते हैं कि इस देश से चलो हट जाओ, कहीं और जाके रहो। जब से हमास का अटैक हुआ, 7 अक्टूबर का जो अटैक हुआ Israel पे, यहूदी लोग जो अलग-अलग देश में हैं उन लोग वापस आ रहे हैं Israel में और कह रहे हैं हमें जाके लड़ना है हमास के साथ हमारे देश के लिए। लोग भाग के नहीं जा रहे Israel से, लोग वापस आ रहे हैं Israel में। इनफैक्ट आलिया बढ़ रहा है। आमेन। Because this is the plan of God. Hallelujah. Israel में आपको पता है कि सोलह, अ, सॉरी, अठारह साल से, फ्रॉम the age of 18, लड़के लोग और लड़की लोग, अ, आर्मी में उनका कंपलसरी ड्यूटीज होता है, अनलेस अगर आप, अ, रबिनिकल स्टडीज में गए हैं तो आपको एग्जेम्प्ट किया जाता है, नहीं तो बाकी सब लोगों को कंपलसरीली आर्मी में आना पड़ता है। लड़कों को 3 साल के लिए, लड़की को 2 साल के लिए, और उसके बाद 45 उम्र तक उनको रिजर्व्स में रखा जाता है। तो आज के दिन Israel ने 3 लाख से ज्यादा रिजर्व्स को वापस बुलाया है, और 45 के बाद आप वॉलंटरली, वॉलंटरी बेसिस पे आप रिजर्व बन सकते हैं। कई लोग Israel में 45 के बाद जो, जो लोग हैं उन लोग आ चुके हैं और कह रहे हैं हम लड़ेंगे। एक व्यक्ति के बारे में मैंने सुना जो 70 साल से ज्यादा उसका उम्र है, उनने कहा कि मैं रिजर्व में आ रहा हूं, मैं लड़ूंगा अपने देश के लिए। देखिए, जो पैशन क्यों है इतना, झगड़ा करने की पैशन है? नहीं, क्योंकि उनको पता है कि जो युद्ध है ये एक आत्मिक युद्ध है, ये परमेश्वर, अ, के, अ, दुश्मन के विरुद्ध है, एक आत्मा के विरुद्ध है, जो Israel की आलिया को रोकना चाहता है, जो यहूदी मसीहा को रोकना चाहता है। लेकिन ये सब में कई लोग मर भी रहे हैं। हमारे लोग, they are getting beaten up, suffer कर रहे हैं।
और हम लोग एक भविष्यवाणी जब देखेंगे ना, वो है उत्पत्ति तीन, उत्पत्ति तीन पंद्रह में। और हम लोग को पता है कि ये पहला भविष्यवाणी है मस, मस, मसीहा के बारे में, राइट? हम लोग क्या बात कर रहे हैं आज? मसीहा के वापस आने के बारे में। और ये भी भविष्यवाणी जो है उत्पत्ति तीन पंद्रह, ये पहला भविष्यवाणी है जो हम लोग कहते हैं कि मन के आ, मसीहा के बारे में। और यहाँ पे लिखा है कि परमेश्वर कहते हैं किनको? हवा को, कि देखिए तुम्हारा जो बीज आएगा वो शैतान ये, ये सांप के बीज के साथ वो झगड़ा करेगा, मतलब शैतान के बीज के साथ। और एक समय आएगा कि तुम्हारा एड़ी घिस जाएगा, लेकिन उसका सिर को तुम कुचल दोगे। किसका? शैतान के बीज का सिर कुचल देंगे। तो हम लोग देखते हैं कि ये जो भविष्यवाणी है वो किसके बारे में है? वो है मसीहा के बारे में, कि मसीहा शैतान के सिर के को कुचल डालेगा फाइनली। लेकिन जो एड़ी जो शब्द है उससे हमें कुछ पता चल जाता है। एड़ी, मैं चाहता हूँ कि प्लीज आप अपने माइक को अनम्यूट करें इस समय, और मैं पूछूँगा कि कितने लोगों ने नाम सुना याकूब, जेकब? यस नो प्लीज बोलिए। यस, जिन्होंने सुना।
यस।
यस, एक ही सिर्फ सिस्टर अश्विनी ने सुना।
नहीं, सबने सुना, everybody, everybody, take it for, take it for granted, everybody.
<laughs> Okay, everybody knows. Amen. Okay, याकूब का मीनिंग क्या है? झूठ बोलने वाला, चीट करने वाला, ये हम लोग नॉर्मली कहते हैं, बट नो, नहीं, याकूब का मतलब है एड़ी को पकड़ने वाला। The meaning of Jacob is the one who holds the heel, एड़ी को पकड़ने वाला। और ये भविष्यवाणी में हम लोग क्या देखते हैं कि एड़ी घिस जाएगा। तो यहूदी जो रबाइज है, जिन्होंने बहुत स्क्रिप्चर स्टडी किया, उन, उनका कहना ऐसा है कि मसीह को फाइनली लाने के लिए दुनिया में, दुनिया का छुटकारा करने के लिए और दुनिया को वापस पीसफुल Shalom लाने के लिए एड़ी घिसने वाला है। मतलब एड़ी मतलब याकूब, जेकब, जेकब मतलब Israel, मतलब Israel के लोग घिसने वाले हैं, Israel के लोग सफर करने वाले हैं, बहुत सा दर्द होने वाला है, क्योंकि परमेश्वर उनके द्वारा मसीह को लेके आ रहे हैं दुनिया में, जो शैतान को, शैतान के सिर को कुचल डालेगा। आमेन।
मैं दोबारा कहूँगा, औरत के बीज, हवा के बीज मतलब मसीहा, शैतान के बीज का सिर को कुचल डालेगा, लेकिन एड़ी घिस जाएगा। एड़ी याकूब, जेकब, एड़ी को पकड़ने वाला। जेकब मतलब Israel, यहूदी लोग। यहूदी लोग काफी घिस जाएँगे मसीहा को लाने के लिए, जो शैतान को अल्टीमेटली फाइनली टोटली कुचल डालेगा। यीशु मसीह ने ऑलरेडी किया क्रूस पे, और फाइनली जब वो वापस आएँगे शैतान का अंत हो जाएगा। और वापस आएँगे कहाँ पे?
आमीन।
Israel में, दावीद के सिंहासन पे बैठने के लिए। Israel के लोग जब वापस आ रहे हैं दुनिया में, सॉरी लैंड में, Israel में, Israel के लोग जब वापस आ रहे हैं Israel में, यहूदी लोग जब वापस आ रहे हैं, जो जिसको कहते हैं आलिया, एक्चुअली वो तैयारी चल रहा है प्रभु यीशु मसीह के वापस आने के बारे में, मसीहा को वहाँ पे रिसीव करने के लिए। इसलिए कहते हैं आलिया मतलब ऊपर जाना, यरूशलेम में ऊपर जाना, क्योंकि मसीहा वहाँ पे आने वाले हैं। हालेलुया।
आमेन।
हम लोग और भी हम लोग देखते हैं कि आजकल हो रहा है, और वो है कई यहूदी लोग मसीह को पहचान रहे हैं। इतने लोग हैं कि <laughs> एक्चुअली उसका नंबर बहुत ज्यादा है, जो कई बार काउंट करना मुश्किल हो रहा है। जूइश वॉइस जो मिनिस्ट्री है उनके अनुसार करीब बीस टका यहूदी जो यूएसए में हैं, twenty percent are people are Jews who have faith in YESHUA Messiah, Jesus the Messiah. लाखों यहूदी लोग यूक्रेन और रशिया में हैं जो यीशुआ पे विश्वास करते हैं। क्या हो रहा है? परमेश्वर अपने लोगों को एक अंडरस्टैंडिंग दे रहे हैं उनके प्लान के बारे में। हम लोग सुनते आ रहे हैं शुरू बचपन से कि परमेश्वर ने Israel के लोगों को रिजेक्ट कर दिया क्योंकि उन्होंने परमेश्वर को रिजेक्ट किया। लेकिन पौलुस क्या कहते हैं? अंत के दिन में हम हम लोग आज यही देख रहे हैं। पौलुस कहता है रोमन्स ग्यारह और एक में, इसलिए मैं कहता हूँ, क्या परमेश्वर ने अपनी प्रजा को त्याग दिया? कदापि कदापि नहीं, सर्टनली not. पौलुस ने यूनानी में लिखा और जो शब्द यहाँ पे उन्होंने यूज किया मगनोइता, वो सबसे कड़क शब्द है और उसका मतलब है कभी नहीं होगा। परमेश्वर ने अपने प्रजा को त्याग नहीं दिया और कभी नहीं करेगा। परमेश्वर ने जब अब्राहम को कहा कि तुम्हारे द्वारा मैं लोगों को आशीष दूँगा, वो वादा आज भी है और हमेशा रहेगा। परमेश्वर ने उनके द्वारा मसीहा को लेके आए और उनके द्वारा मसीहा वापस आएँगे, उनके लिए आएँगे, उनके देश में आएँगे और वो देश से वो राज करेंगे दुनिया भर के ऊपर, as the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. और इसलिए ये जो युद्ध हम लोग देख रहे हैं, जो हो रहा है, वो एक आत्मिक युद्ध है। शैतान चाहता है कि परमेश्वर के प्लान्स को खत्म कर दे, नष्ट कर दे। जो आत्मा फारो में था, यहूदी लोगों को नष्ट करो। जो आत्मा अमालेक में था, यहूदी लोगों को नष्ट करो। जो आत्मा हामान में था, एस्तर की किताब में, यहूदी लोगों को नष्ट करो। जो आत्मा फिलिस्टाइन्स में था, और फिलिस्टीन्स बाइबल के और पैलेस्टीनियंस अलग-अलग लोग हैं, लेकिन वही आत्मा का इच्छा क्या था? Israel के लोग खत्म करो। जो आत्मा एडोल्फ हिटलर में था, यहूदी लोगों को खत्म करो, वो आत्मा आज भी हम लोग देख रहे हैं, यहूदी लोगों को खत्म करो। हमास के लीडर दो दिन पहले टीवी पे आए, ऑन इजिप्शियन टीवी, और उन्होंने कहा जो हम लोग ने सात अक्टूबर को किया वो हम लोग दूसरी बार करेंगे, तीसरी बार करेंगे और बार बार करेंगे जब तक हम लोग ने यहूदी लोगों को टोटली नष्ट नहीं किया तब तक। मुझे बिलीव मत करिए, आप इंटरनेट पे जाके आप खुद देख सकते हैं। ये एक आत्मा है और वही आत्मा जो नर्क से आत्मा आता है, जो शुरुआत से यहूदी लोगों को खत्म करने की आत्मा है। और इसलिए कई लोग जो हैं, उन, उनके भी जो कई लोग हैं एक्चुअली हमास से उन लोग अग्री नहीं करते हैं। उनके भी कई लोग हैं जो हमास से अग्री नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये बहुत, ये वाहियात चीज है।
बट हम लोग दोबारा एक वचन देख के हम लोग अपने आप की जांच थोड़ा करेंगे। दोबारा हम लोग आएंगे वापस मत्ती चौबीस में, जहां पे प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि जैसे नूह के दिन थे वैसे ही मनुष्य के पुत्र के आने के आना भी होगा। नूह का दिन याद रख-, रखिए कैसा था? दुनिया में हमास था, violence, destruction, Hebrew word Hamas. नूह के समय ऐसा था। लेकिन परमेश्वर ने क्या किया? बाइबल में लिखा है कि नूह और उनके परिवार को परमेश्वर ने जहाज के अंदर जाने को कहा। परमेश्वर ने गो इनसाइड द आर्क। और यहां पे लिखा है, और जो गए वो परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार सब जाति के प्राणियों में नर और मादा गए। और फिर लिखा है, and the Lord shut him in, तब यहोवा ने उसका द्वार बंद कर दिया। यीशु मसीह ने क्या कहा? मेरे आने के दिन नूह के दिन के समय के जैसा होगा। डेफिनेटली खराब दिन आ रहे हैं, दिन और भी खराब होने वाले हैं, और भी गड़बड़ होने वाला है। और जैसे हम लोग ने देखा नॉर्थ Israel के नॉर्थ से भी और वायलेंस आने वाला है। लेकिन नूह के साथ परमेश्वर ने क्या किया? बाइबल कहता है परमेश्वर ने उनको जहाज के अंदर रख के परमेश्वर ने उनको बंद कर दिया। आमीन। और वो जो जहाज है, एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं परमेश्वर का प्रोटेक्शन, परमेश्वर का ब्लेसिंग
Amen. Amen.
हमारे ऊपर,
आमीन।
जो हमें मिलता है प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। आमीन। हमारा जहाज प्रभु यीशु मसीह है। The name of the
Amen.
आमीन।
Lord is a strong tower, Proverbs 18 and verse 10. Uh, नीति वचन अठारह दस। परमेश्वर का नाम एक स्ट्रॉन्ग टावर है, जहां पे धार्मिक लोग वहां पे जाते हैं और सुरक्षा पाते हैं। The righteous run there and they are saved. Saved, जैसे आज जैक भाई ने कहा कि सेव्ड जो ना, जो शब्द है वो है YESHUA. सैल्वेशन मतलब YESHUA.
हमारा YESHUA, हमारा प्रभु यीशु मसीह, जिनके पास हम लोग भागते हैं, जिसमें हम लोग छुपते हैं, ही इज आवर आर्क। नूह के दिन के जैसा बहुत वायलेंस है, बहुत गड़बड़ हो रहा है और, और भी होने वाला है, लेकिन परमेश्वर हमें रक्षा, हमारी रक्षा करने वाले हैं। हमें कहीं लेके नहीं जाएँगे, हम लोग कहीं भागने नहीं वाले हैं। परमेश्वर ने नूह को दुनिया में ही रखा, वो कहाँ कहीं चला नहीं गया। परमेश्वर ने दुनिया में रखा उसको, लेकिन परमेश्वर ने उसको प्रोटेक्ट किया। God protected him from all that happened. और परमेश्वर Israel को प्रोटेक्ट करेगा, परमेश्वर अपने बाकी लोगों को भी प्रोटेक्ट करेगा। हमें डरना नहीं है। देखिए, अंत में मैं यही कह के बंद करूँगा, हमें डरना नहीं है जो भी हो रहा है, हमें डरना नहीं है। हमें विश्वास रखना है कि परमेश्वर टोटली इन कंट्रोल है। God is completely in control. जो हो रहा है परमेश्वर को पता है। अब परमेश्वर कंप्लीटली इन कंट्रोल है और परमेश्वर विजय देने वाले हैं अपने लोगों को।
आमीन।
और परमेश्वर वो मार्ग खोल रहे हैं जिससे जब प्रभु यीशु मसीह आएँगे दुनिया पहचानेगा,
आमीन।
हालेलुया।
वो न्याय करेगा सबके ऊपर। Based on how we treat Israel, जिस तरीके से हमने Israel को ट्रीट किया उसके ऊपर देशों का न्याय होने वाला है। Genesis 12 and verse 2 and 3, those who bless you I will bless, those who curse you I will curse. जो तुम्हें आशीष देगा मैं उसको आशीष दूँगा, जो तुम्हें श्राप देगा मैं उसको श्रापित करूँगा। So in the end God wins, परमेश्वर जीतते हैं
हालेलुया।
और जो परमेश्वर के साथ है हम लोग जीतेंगे। यस, एड़ी घिस जाएगा। Yes, Israel is facing, Israel सामने है आपके लिए, हमारे लिए और सारी दुनिया के, के लोग के लिए। Those who stand for the truth and we must stand with them. लेकिन ये सबसे हम लोग देखते हैं समय बहुत नजदीक है और हमें अपना तैयारी करना जरूरी है। It's important that we understand, हम लोग अपनी जिंदगी के प्रायोरिटीज को बदल दें अभी और कहे कि देखो, और ये हमें चर्चेस में प्रीच करना है, pastors have to preach this. हमें अपने हाउस ग्रुप्स में प्रीच करना है, हमें अपने लोगों को, को बताना है इसके बारे में, और लोगों का तैयारी करना जरूरी है कि समय बहुत नजदीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एक, एक साल में प्रभु आएँगे, एक महीने में प्रभु आएँगे, हमें पता नहीं है प्रभु कब कब आएँगे, लेकिन हम समय को देख के हम लोग पहचान सकते हैं कि समय बहुत नजदीक है और लोगों का तैयारी करना वो आपका और मेरा जिम्मेदारी है एज बिलीवर्स। आपको पास्टर नहीं बनना है उसके लिए, टाइटल च-, का जरूरत नहीं है। परमेश्वर ने आपके मेरे सबके हाथ में ये काम दिया है कि अपने परिवारों को, अपने पड़ोसी को, अपने दोस्तों को, सबको बता के हम लोग तैयार करें प्रभु के वापस आने के बारे में। आमीन। Praise the Lord. Shabbat shalom.
आमीन।
आगे पास्टर सनी चंद्रा चलाएंगे।
Amen. Amen. Praise the Lord.